यह राम राम चार आएने जांकित आए हम पुछा पुछा पुछ सेखेंगे आए है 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 पुछ आए है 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 इंट कर देंगे श्वच्छता भियान कहते हैं उसमें ये श्वच्छता भियान केंश मदद करेंगा वाथावन गोष्चत्र अभाण तो हुनारा प्रत्रव को सवस्ता तब ही दूस्त है वार सोनीपत में गावों में कैसा है लोगों का सवस्था कि मैं विश्वास कैसा आब थोड़ा ज़्यादा ज्यादे रहे हैं आज सवस्ता गितरफ हां कि अंतित आप फुजिकल एक्टिविटी के लिए कितना समझ देते हैं और दिन में च्यार से पास गंटे आप को भी देख के थोड़ा सा मोटिवेट होते हैं कि आप भी दनी एक्सराइज गरते हो मैं ज्यादा एक्सराइज नहीं करता हैं लेकिन रोज मरा के जिन के लिए ज दिसिप्लिन फॉलो करता हूं दो चीजों में मेरा भी डिसिप्लिन नहीं आ रहा है एक कि खाने का टाइमिंग और दूसरा सोने के लिए थोड़ा मुझे समय देना चाहिए और मैं देने ही पा रहा हूं मा देश को सुलाने के लिए आप तो जाग ना बढ़ता है आपने जो सोशल मिडिया का कैसे पॉजिटिव उप्योग होता है यह परफेक्ट एक्जम्पल आपने दिया है और मैंने देखा है कि आपके कारण काफी नौजवान भी जो है और जो बड़ी बड़ी जिम में जाने वाले लोग थे बेबी अब तो आप पार एक चीजों को फोलो करते हैं मैंने एक बार एक सोशल मेडिया पोस्ट देखा था किसी बच्ची ने मेरी मा का जीम ऐसा करके वीडियो रखा था और उतमें मेरी मा सुबेश सथाम जो काम कर रहे हैं चक्की चलाती है वो भी उसका जीम है कप्ड़े दोती है वो भी उसका जीम है इतना इफेक्टिव कि पूरा हो गया देख लेखा रहे हैं जीटोंटी वाला सम्मेलन देख्या वह वह स्थाजिक रहे हैं मतलब हर बारतिय ने बहुत गरा हो गया इस चीज़ पर आपने देखा होगा है जो भारत मंदपम बढ़ा है उसने भी पूरा दिवाल हमने योगा का बनाए और वहां कोई उसको मोबाइल पर ले लेगा तो उसको उस आशन का क्या फायदा होता है कैसे करना उसका पूरा डिटेल मिल जाता है और आपने जो स्पोर्ट से लिए किया है मैं खुद स्पोर्ट्स परसन था इंजरी के मारे थड़ा सा दूर स्पोर्ट्स था है पर मतलब देख्या आपका जो 75 डे चालेंज है उसमें क्या करते है उसमें पांच रूल फोलो करनी हो रहे है एक दो टाइम वरकाउट हो उसमें दो टाइम होना चीए अलग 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 होना चीए एक इंडोर एक आउट्डोर हो दुनमा आउट्डोर होता जब भी कोई दिक्कत नी दूसरा च्यार लीटर पाणी एक बुक पढ़नी है दस पेज कोई भी बुको उसमें मैं अपनी पुरान पड़ना गरहे हूं अच्छा पहले शिर्मत बागवति कीता पर डी थी इव शिप पुरान पड़ना गरहे है और चोथा रूल है उसका श्रीक टाइट फोलो करनी है और सबस्ता के लिए सब की रूची बन रही है परिवार में छोटे बच्चे भी अपने दादा को कहते हैं गंदा मत करो अच्छा वात आवे इसे भी चलिए अंकित बहुत बढ़िया काम करें आप बहुत आगे बढ़िया